आज हम बात करते हैं तीन गुणों की जैसा कि हम जानते हैं देवी महात्म्यम के अनुसार मा सरस्वती सत्वगुन को दर्शाती हैं मा लक्ष्मी रजोगुन को और मा काली तमोगुन को स्रिष्टी की रचना हे तू ज्ञान आवशक है तो इसलिए मा सरस्वती स्रिष्टी के पोशन के लिए धन धान्य आवशक है तो इसलिए मा लक्ष्मी और लए के लिए मा काली और इसी प्रकार मानव शरीर भी अपने आप में स्रिष्टी का एक छोटा सा रोप है स्वयम की उन्नति के लिए ज्ञान आवशक है, पोशन के लिए धन आवशक है और अज्ञान का नाश करने के लिए उर्जा आवशक है साधना के माध्यम से हम इन तीनों गुणों को दैवे गुण की और मोड सकते हैं स्वामी कहते हैं तमो गुण से रजो गुण की और बढ़ो, रजो गुण से सत्व गुण की और सत्व गुण से दैवे गुण की और इसी प्रकार, जब हम आध्याप्मिक सादना में बढ़ने लगते हैं, तो स्वामी स्वयम हमारी सहायता करते हैं. इसी से जुड़ा हुआ एक भक्त का अनुभव, आईए हम सुनते हैं. स्वामी ने कई बार हमें अपने दिव्य प्रवचनों में बताया है, कि मुझ में हजार माताओं का प्रेम समाया हुआ है. स्वामी के इसी मात्र भाव से जुड़ा हुआ, मेरा एक परसनल एक्सपिरेंस मैं आप सब से शेर करना चाहूंगी. मेरी मदर को चालिस साल की उमर से ही एक कंभीर बिमारी थी, जिसका नाम अलसराइटिव कॉलाइटिस है. उसके करके मेरी मदर के पेट में बहुत दर्द रहा करता था. बीस साल के अंदर अंदर वो इतना जादा अलसर उनका बढ़ गया कि उन्हें डॉक्टर्ज ने दोहजार आठ के करीब डिटेक्ट किया कि उन्हें कोलन कैंसर की बिमारी हो गई है. उसके पहले ही कि हमें पता चलता कि हमारी मदर को कैंसर हो चुका है, उसके पहले ही मेरी एक फ्रेंड मुझे दिल्ली में बोलती है, मैं तुम्हें अपने एक गुरू के पास लेके जाना चाहती हूँ. खेर ऐसा कुछ समा बना कि उसने बोला और मैं एक इनसान के घर में जाती हूँ जिनको भाया कहती थी, जैसे ही मैं उनके समक्ष बैठती हूँ, वो गीता का पार्ट कर रहे थे, और जैसे ही मैं गीता का पार्ट सुनने लगी, एक शान्ती का अनुभव हुआ, एक सकून का अनुभव मुझे हुआ जो के शायद मेरे 20 साल के अंदर महसूस नहीं हुआ था, उनके सामने बैठे और पहली बार मैंने 2008 के करीब मैंने सुना सत्य साइम बाबा का नाम, मेरा पहला प्रशन था, यह सत्य साइम बाबा कौन है भाया, और उनका जवाब एक ही छोटा सा एक बार मात्र कहने पे कि यह भगवान है, एक यकीन हो गया था अंदर से, कि यह वही राम है, वही कृष्ण है, जो कि द्वापर यूग में, तरिता यूग से द्वापर यूग के बाद कल यूग के अंदर वही भगवान वहाबस हमारे समक्षाए हैं, कुछ ही महीने कि मेरी मादर को अलसराइटिव कोलाइटिस से बढ़के कोलन कैंसर हो गया है। वो छे महीने का टाइम जो डॉक्टर ने हमें दिया। उस समय के अंदर मैंने शायद हर महीने कोशिश करी कि मैं सौमी के सामने आके बैठूं। और किसे ने कहा लेटर दे दीजिये। अगर सौमी ने लेटर लिया तो माँ ठीक हो जाएंगी। वो भी करके देखा। जैसे ही फर्स लाइन में बैठी लेटर देने की कोशिश करी। सौमी ने मुड़के मेरी तरफ देखा। मगर लेटर नहीं लिया। बहुत तकलीफ हुई। यकीन था यह भगवान मेरे सामने से गुजर रहे हैं और मेरी मा का लेटर नहीं ले रहे हैं। मा को ले जाएंगे। मगर वो जो छे महीने का टाइम था जितना भी लिटरचर पड़ सकती थी वो पड़ा भगवान के बारे में। पता चलना शुरू हुआ कि शरीर नश्वर है आत्मा अमर है। मा को सामने देखती थी कैंसर हॉस्पिटल में छे महीने हरो सुभा शाम काम करना छोड़ दिया था। सुभा शाम लिफ्ट से उपर जाना मा की शकल को देखना कि बस थोड़ा ही समय है बस जाने ही वाली है। मा एक ऐसा रिष्टा है मा का जो शब्तों में बयान नहीं किया जा सकता है। सिरफ महसुस कर सकते हैं आप सब महसुस कर सकते हैं कि जब आपकी सबसे प्यारी चीज आपको छोड़ के जाने वाली है वो कैसा महसुस होता है। और आखरी दिन आया जब डॉक्टर ने कहा है यह आगे मा नहीं रुकेंगी। और जिस समय वो आया के माँ ने स्वांस छोड़ा, तो उनके शरीर को देखते देखते मैंने हवा में देखना शुरू किया और बोला कि ममी आप बहार आ गए हो, अब तो आपको तकलीफ नहीं हो रही है ना, अब तो आप फ्री हो गए हो ना, आँखों में आशु जरूर थे, तकलीफ बहुत जादा थी, मगर यह यकीन था कि वो इस जन्जाल से भार निकल चुकी है, और यही शक्ति भगवान ने हमें दी है, जब मैंने हवा में देखा, तो यह मैसूस हुआ, कि अब मेरी मदर फ्री है, मा इक्दम इस दुनिया के कर्म के बंधन से मुक्त हो चुकी है, स्वामी के लिटरचर से, स्वामी के पास आने से इतनी शक्ति आ चुकी थी, कि वो तकलीफ तो थी, मगर वो छोटे-छोटे कदमों से, जलते जलते जो भगवान ने हाथ पकड़ा है, वो आज मैं आपके सामने समाक्ष पैठ के आपसे शेयर कर पारी हूं, वो शक्ति जो है, स्वामी नेहीं दी है, इसका कोई शब्दों से मैं बयान नहीं कर सकते हूं, आज मैं आप लोगों से अपनी मा के बारे में नवरात्री के दिवस पे ये अपना पस्नल एक्स्पीरेंश शेयर कर पाई, थैंक यू सो मच, जय साइराम. अभी हमने जाना कि कैसे भगवान हमारी साइमा आध्यात्मिक साधना में बढ़ने में हमारी मदत करती है, लेकिन फिर भी हमारा चंचल मन एक जगह नहीं टिकता, कुछ ऐसा ही अनुभव भगवान के घनिष्ट भक्त अर्जुन का भी था, वे कृष्ण से कहते हैं, हे कृष्ण, मेरा ये मन अत्यांत चंचल है, वे एक जगह ठहरता ही नहीं, कुछ उपाए बताओ, और ऐसा ही एक अनुभव भगवान के युनिष्टी में पड़े वे एक पूर्व चात्र का था, वे अत्यांत दुविधा में थे, वे अपनी विवश्टा भगवान के सामने एक पत्र में प्रकट करते हैं, वे अत्यांत दुखी थे, क्योंकि उन्हें अफसोस था कि भगवान के दिव्य उपस्तिती में, भगवान के कॉलेज में पड़ते हुए, कुलवन्थ हौल में आते हुए भी, वे अपने विचारों को नहीं रोक पा रहे हैं, उनकी विचार गलत दिशा की ओर जा रहे हैं, और अपनी इसी व्यथा को उन्होंने एक पत्र में प्रकट कर दिया, स्वामी उनसे उनका पत्र लेते हैं, और साक्षातकार कक्ष में उन्हें बुलाते हैं, और बहुत ही प्यार से पूछते हैं, क्या हुआ? वे कहते हैं, स्वामी, मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ, कि होगेंगे ही नहीं, ये तो clouds की तरह है, आते और जाते हैं, इन पर ध्यान मत दो, फिर ये भाया पूछते हैं, स्वामी, ऐसा कैसे होगा? स्वामी कहते हैं, don't let your actions follow your thoughts, और ये बड़े अचंबे में कहते हैं, स्वामी, ये भी कैसे संभव है, कि हम अपने actions में अपने विच और shirt पहन कर बाजार में जाते हो, और चल रहे होते हो, तो सामने पड़ी गंदगी आ जाए, तब तुम क्या करते हो? स्वामी, हम उस गंदगी से बश्तेवे कूथ जाते हैं, बिल्कुल ठीक, तुम कूथ जाते हो, ताकि वह गंदगी का चीटा तुम्हारे उपर ना आए लेकिन एक बात बताओ, क्या तुम अपनी परच्चाई को भी उस कीचड में गिरने से रोक सकते हो? नहीं स्वामी, हम नहीं रोक सकते. बिल्कुल ठीक, लेकिन क्या तुम फिर परवा करते हो, कि हमारी परच्चाई गंदी हो गई? वे कहते हैं, नहीं स्वामी, भगवान क कहते हैं कि बस तुम्हें यही करना है, तुम्हें अपने actions में अपने thoughts को follow नहीं करना है, और इस तरह भगवान हमारी सत्व गुंड की ओर बढ़ने में मदद करते हैं, तो नवरात्री से जुड़ी वी कुछ और बातों को जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए, जै साइराम सभी पदार्त ब्रह्म है, सभी स्वरूप भी ब्रह्म है, यही वो सत्य तत्व है, जो उपनिशदों ने बोध किया इसलिए हमें अपने अंदर मौझूद चिपी और अद्रिश चेतना को व्यक्त करना है, हमें इसे किस प्रकार व्यक्त करना चाहिए, सर्दियों में हम अंदर बनियान पेहनते हैं, उसके ऊपर शर्ट पेहनते हैं, और उसके ऊपर एक मोटा कोट पेहनते हैं, इतने सारे कपड़े पेहने के बाद हम अब सोचते हैं, मैं अपनी छाती और दिल देखने ही पा रहा हूं, हम उन्हें कैसे देख पाएंगे, सबसे पहले ऊपर पेहना हुआ मोटा कोट उतारो, फिर अंदर पेहनी शर्ट को उतारो, फिर अपनी बन्यान भी उतार, अब अपने आपको देखो, आप अपनी छाती देख पाएंगे, इसी प्रकार, आज हमने अपने उपर तमोगुन नामक एक मोटा कोट पेहना हुआ है, हमने सजावट से आकरशित रजोगुन नामक एक शर्ट पेहनी हुई है, ताकि शर्ट मैली ना हो जाए, हमने एक पतली सात्विक नामक बन्यान पहनी हुई है, इन तीनों परतों से ढखी हुई, हमारी छाती और दिल हमें कैसे दिखेंगे, इसलिए सबसे पहले तमोगुन को हटा दो, उसके बाद रजोगुन को हटा दो, उसके बाद सात्विक गुन को भी हटा दो, तभी आपको आत्मतत्त्व का बोध होगा, इन सभी कपडों को आपने खुद पहना है, जो पहना है उसे उतार दो, तब आप उसे वैसे ही देखेंगे जैसे वह है, तभी आप आत्मा को उसके स्वरूप में अच्छे से समझ पाएंगे, उसे देखने के लिए कोई नया प्रयाज करने के जरूरत नहीं है, आपने अपने अपने गुणों को बढ़ाया है, इन गुणों को हटा दो, और अंदर स्थित हृदय का दर्शन करो, इसे करने के लिए भगवान की खृपा चाहिए, इस इश्वरिय क्रृपा को पाने के लिए हमें साधना करनी होगी, गानल ऑनकी खाने कीया है, प्र这么 coverage मेΐ रवान करो हृदय को में साधना करनी हो, तो बढ़ागे, भाने पॉणों करनी होगगी टास्uffies, ठात करनी हो बढ़ाई गुणों की खानी होगै,